हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? कैसा चल रहा है पढ़ाई सबका? बढ़िया चल रहा है एकदम। Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यार से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में JR Tutorials में। सो, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग ने ऑप्टिक्स वाला जो चैप्टर है वो खत्म कर दिया है और बहुत लोग का डिमांड था कि सर इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो, इलेक्ट्रोस्टैटिक स्टार्ट करो, तो हम लोग आ गए हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर के साथ, that is nothing but electrostatic. तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक। आज हम लोग बात करने वाले हैं चार्जेस की। कौन से चार्जेस की? रेस्ट चार्जेस की बात करने वाले हैं। ओके, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक होने वाला है ये हमारा, बोलते हैं ना इलेक्ट्रिकल पार्ट में ये सबसे पहला कदम है। अगर यहां पे कंसेप्ट क्लियर कर दिया ना तो पूरा का पूरा इलेक्ट्रिकल पाथ है ना एकदम स्मूथ होएगा, याद रखना। ओके, सो फटाफट बुक ले लो, पेन ले लो, जो भी खाने पीने का सामान है ले लो। ओके, फटाफट आ जाओ, सब लोग आ जाओ, फटाफट आ जाओ, आगे स्टार्ट करें आज का video. So let us start with electrostatic. Okay, let us start with electrostatic. और ये हम लोग का लेक्चर नंबर वन होने वाला है। यहां पे मैंने लिखा नहीं, मेंशन नहीं किया है, it is a lecture number one. Okay, चलो, तो हम लोग बात करने वाले हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक की। क्या होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक? देखो, electro is nothing but refer to charges, static is nothing but a rest. मतलब ऐसा चार्ज, हम लोग ऐसे चार्ज के बारे में बात करने वाले हैं जो रेस्ट पे है। चार्ज is at rest. भाई रेस्ट चार्ज की कहानी चलने वाली है यहां पे, याद रखना। इसके बाद वाला जो चैप्टर रहेगा that is electric current, वहां पे हम लोग बात करेंगे, वहां पे फ्लो ऑफ चार्जेस की बात होगी। करंट, करंट का मतलब फ्लो होता है, तो वो वहां पे बात करेंगे। बट यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं that is charge is at rest. Okay, सबसे पहला क्वेश्चन आता है मन में कि what is charge, ये चार्ज क्या है? ओके, अब देखो, अगर कोई भी मैटर है ना तो ऑलवेज रिमेंबर कि एक मैटर के पास हमेशा चार्ज होगा, वो उसकी इंसेंट्रिक प्रॉपर्टी होती है, याद रखना। क्या होती है? इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, intrinsic property of a matter. Okay, जैसे कि तुम्हारा मास, भाई अगर अगर एक मैटर है तो उसके पास मास होना बहुत कंपलसरी है। वैसे अगर एक मैटर है तो उसके पास चार्ज जरूर होगा, याद रखना। ओके, चार्ज उसके पास जरूर होगा। हाँ, अब फर्क बात यह है कि वो न्यूट्रल हो सकता है। अब उसमें कैसे मैं पॉजिटिव कैसे नेगेटिव चार्ज लाऊंगा वो समझने की कोशिश करो। चार्ज पार्टिकल क्या होता है वो समझने की कोशिश करो। कि कंसीडर करो एक एटम है, मान लो सबको पता है एटम। अब मान लो कि इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, मान लो दो इलेक्ट्रॉन है, तो उसके पास दो प्रोटॉन भी होंगे, हाँ या ना? भाई दो इलेक्ट्रॉन है तो दो प्रोटॉन होंगे। अब ये दो इलेक्ट्रॉन दो प्रोटॉन मतलब ये क्या है? ये एक न्यूट्रल एटम है। यस और no? Atom is neutral.
ओके, न्यूट्रल है ये। बात समझ आ रही नहीं समझ आ रही एवरीवन? पक्का? अब ध्यान से समझने की कोशिश करो। मैं क्या करता हूं, यहां से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल देता हूं, ये इलेक्ट्रॉन को मैं निकाल देता हूं। अब जैसे ही मैं ये इलेक्ट्रॉन को निकाल दूंगा तो क्या होगा देखो जरा भाई, अब यहां पे एक ही इलेक्ट्रॉन बचेगा और दो प्रोटॉन बचेगा, मतलब यहां पे पॉजिटिव चार्ज भारी हो जाएगा, यहां पे पॉजिटिव जो चार्ज है उसका महत्व बढ़ जाएगा, मतलब ये जो एटम है ये अब आयंस बन जाएगा, और आयंस पता है ना तुमने केमिस्ट्री में पढ़ा रहेगा, तो अब ये पॉजिटिव पार्टिकल बन गया, ये तुम्हारा पॉजिटिव पार्टिकल बन गया, पॉजिटिव चार्ज, है ना। ओके, अब मान लो नेगेटिव चार्ज की बात करें तो ये जो इलेक्ट्रॉन है जो हम लोग ने निकाला है ये किसी के पास चला गया, किसी और इलेक्ट्रॉन, किसी और एटम के पास चला गया, मान लो जिसके पास ऑलरेडी दो प्रोटॉन था, जिसके पास ऑलरेडी क्या था, दो प्रोटॉन था, तो इसके पास ऑलरेडी दो प्रोटॉन और दो इलेक्ट्रॉन था, मतलब ये ऑलरेडी बैलेंस था, बट ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया ना भाई, ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया, अब ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आया मतलब यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है वो बढ़ गया, मतलब इसका मतलब ये नेगेटिवली चार्ज हो गया, क्योंकि इसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, बढ़ गए, तो यहां पे क्या हो जाएगा, ये नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज। बात समझ आ रही है? ओके, सो यहां पे एक चीज याद रखना कि यहां पे जो चार्जेस है ना वो हमेशा इलेक्ट्रॉन डिसाइड करेगा, हमेशा इलेक्ट्रॉन ही डिसाइड करने वाला है। मतलब अगर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हुआ तो भाई पॉजिटिव चार्ज, अगर इलेक्ट्रॉन की कमी रही तो पॉजिटिव चार्ज, अगर मोर देन सफिशिएंट रहा तो नेगेटिव चार्ज, अगर इलेक्ट्रॉन ज्यादा रहा तो क्या बनेगा वो, वो नेगेटिवली चार्ज बॉडी बनेगा। बात समझ में आ गई? This is nothing but a charge. Okay, it is nothing but a eccentric properties of a matter. जैसे मास है भाई, मास है, अगर इसके बाद का हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे ग्रेविटेशन, जब हम लोग वापस पार्ट वन पे जाएंगे तो वहां पे हम लोग ग्रेविटेशन पढ़ेंगे, वहां पे भी सेम कहानी है। देखो ग्रेविटेशन की कहानी और इलेक्ट्रोस्टैटिक की कहानी सेम है। अगर तुम लोग ने इलेक्ट्रोस्टैटिक समझ लिया या फिर ग्रेविटेशन समझ लिया ना, तो भाई दोनों बहुत कनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड है, एकदम जबरदस्त समझ में आएगा दोनों चीज। ओके, तो वहां पे हम लोग मास की बात करेंगे, यहां पे हम लोग चार्जेस की बात करते हैं। ओके, क्लियर बात समझ में आया? What is charges? भाई चार्ज क्या है? अगर हम लोग बेसिक चार्ज देखने जाए तो बेसिक हमारे पास दो चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज कैसे बनता है वो समझ में आया, नेगेटिव चार्ज कैसे बनता है वो समझ में आया, यस और नो? ओके, नेक्स्ट एक दूसरा चार्ज होता है, उसको चार्ज नहीं बोलेंगे, वो न्यूट्रल है। ओके, मान लो कि दोनों को चिपका दो, नेगेटिव और पॉजिटिव को चिपका दो, भाई प्लस यहां पे वन है, यहां पे मान लो माइनस वन है, क्या है, minus one, minus one charge है और ये प्लस वन इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, दोनों को कंबाइन कर दो तो माइनस प्लस न्यूट्रल बन गया। यस और नो? बात समझ आई कि नहीं समझ आई एवरीवन? पक्का? Okay, so let us see some properties of charges. कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, चलो, सो जो पहली प्रॉपर्टी है चार्जेस की, that is additive nature of charge. मतलब जो चार्ज होता है उसको हम लोग ऐड कर सकते हैं। मान लो कि कोई एक बॉडी है, इसको एग्जांपल समझने की कोशिश करो। मान लो एक बॉडी है, एक बॉडी पे चार्जेस है, एक बॉडी पे चार्जेस है। मान लो कि यहाँ पे वन कूलम का चार्ज है, थ्री कूलम का चार्ज है, माइनस एट कूलम का चार्ज है, प्लस टेन कूलम का चार्ज है, ऐसा ऐसा चार्ज है। तो what will be the total charge on this body, what will be the total charge of this body? इस बॉडी पे पूरा का पूरा चार्ज क्या होगा, इस बॉडी के ऊपर पूरा का पूरा चार्ज होगा, क्या होगा, दैट इज क्यू। और याद रखना हम लोग चार्ज को ज्यादा करके क्यू से रिप्रेजेंट करेंगे, या फिर कैपिटल क्यू या फिर स्मॉल क्यू। ओके, सो अगर हम लोग टोटल चार्ज देखें इस बॉडी पे तो टोटल चार्ज कितना हो जाएगा, that is one coulomb plus three coulomb plus ten coulomb minus eight coulomb. Yes और नो? अब जरा फटाक से आंसर बता दो, तो फटाफट आंसर बताओ जरा, वीडियो को पॉज करो, फटाफट आंसर बताओ भाई। वन प्लस थ्री सर फोर होता है, फोर प्लस टेन सर फोर्टीन होता है, माइनस आठ कर दो सर छह हो जाएगा, तो six coulomb. So the total charge on this body, the total charge, the total charge on this body कितना है सर, छह कूलम है। So this is nothing but additive nature. मतलब जो भाई बॉडी का जो टोटल चार्ज होगा वो सारे चार्ज को ऐड करके आएगा, वो सारे चार्ज को ऐड करके आएगा। यही कहानी मास के साथ भी है, जरा रिलेट करो मास के साथ। भाई मान लो कि ये बॉटल है, ये बॉटल का अगर टोटल मास पूछूँ तो क्या होगा भाई, मास ऑफ द, ये ढक्कन, mass of the bottom plastic, mass of the water, सारे को ऐड करोगे तो total mass of the bottle मिलेगा कि नहीं विथ वाटर, यस और no? So that is nothing but same situation here. यहां पे भी सेम सिचुएशन है कि भाई अगर एक बॉडी का टोटल मास निकालना है तो क्या करो, सारे सॉरी चार्ज निकालना है तो सारे चार्ज को क्या करो, ऐड कर दो। That is nothing but additive nature. बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? नेक्स्ट प्रॉपर्टी के ऊपर बढ़े, that is conservation of charges. ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, चलो रिपीट करो मेरे साथ, मेरे साथ रिपीट करो सब लोग, सब लोग मेरे साथ रिपीट करेंगे। Okay, total charge of the isolated system क्या कर सकते हैं भाई, ना ही उसको क्रिएट कर सकते हैं ना ही उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, यस और no? Okay, charge, charge neither be created, neither be created nor be destroy. खाली ट्रांसफर कर सकते हैं, यस और no? It can be transfer from one body to another body. बात समझा कि नहीं समझा? समझ गया सर, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। हाँ, एक और चीज इसको डिफाइन कर सकते हैं, एक और तरीके से बोल सकते हैं, the total charge of the system और isolated system is always conserved. Okay, इसको एक और तरीके से हम लोग बोल सकते हैं, कैसे बोल सकते हैं? The total charge of isolated system are always conserved. The total charge of the isolated system are always conserved. इसका मतलब यह है कि मान लो, मान लो कि यहां पे कोई सिस्टम है, मान लो कि यहां पे कोई सिस्टम है, यहां पे टू कूलम है, यहां पे थ्री कूलम है, क्या है, थ्री कूलम है। ओके, अब मैंने क्या किया, ये बॉल को ऐसे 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 ऐसे, ये बॉक्स को ऐसे ऐसे शेक किया, तो उसके अंदर जो दो बॉल है वो आपस में टकराएंगे, और आपस में टकराएंगे तो हो सकता है उनके बीच में चार्ज एक्सचेंज हो, बाहर से नहीं एक्सचेंज होगा। देखो भाई जो सिस्टम है वो आइसोलेटेड है, तो ना ही अंदर का चार्ज बाहर जाएगा, ना ही बाहर का चार्ज अंदर आएगा, बस अंदर आपस में वो टकराएंगे, अंदर चार्जेस का ट्रांसफर होगा। तो हो सकता है टकराने के बाद, हो सकता है टकराने के बाद इसके ऊपर थ्री कूलम आ जाए और इसके ऊपर टू कूलम आ जाए, बट अगर दोनों को ऐड करोगे, दोनों को ऐड करोगे तो दोनों का फाइव कूलम ही रहेगा ना। मतलब भाई उस सिस्टम के अंदर जो टोटल चार्ज था that is conserve, that is constant, वो चेंज नहीं हुआ। कंडीशन कि भाई सिस्टम आइसोलेटेड होना चाहिए, ना ही अंदर का चार्ज आ सक, अंदर का चार्ज बाहर जाना चाहिए और ना ही बाहर का चार्ज अंदर आना चाहिए। बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई एवरीवन? पक्का? थोड़ा पानी पी लेता यार, ऑलरेडी अभी एक लेक्चर लिया तो पूरा गला जाम है। ओके चलो यहाँ पे रहा, बहुत लोग बोल रहे थे कि सर आप आ, ओके बहुत ज्यादा बोलते हो। देखो ओके कैसा है कि वो वो बोलते हैं ना मेरा निकल आता है, बहुत पहले से हैबिट है कि मेरे को बाद बाद में ओके पूछने की आदत है, क्योंकि जब हम लोग ऑफलाइन में रहते हैं तो वहां पे इंटरेक्शन ज्यादा रहता है, तो हर बार वो एक स्टेटमेंट पढ़ाने के बाद ओके, हर बार एक स्टेटमेंट पढ़ाने के बाद ओके ओके, तो वो ओके निकल जाता है, वो मेरा बोलते हैं ना एक जनरल चीज है। ओके चलो देखा वापस निकल गया ओके ओके। चलो तुमके लिए टास्क है कि आज, आज वाली वीडियो में ओके काउंट करके बताओ, आज वाले वीडियो में कितना ओके आया है वो सारा ओके काउंट करके बताओ। अगर जो सही कमेंट करेगा ना उसको मेरे तरफ से क्या मिलेगा, कुछ नहीं, कुछ नहीं मिलने वाला, कुछ उम्मीद मत लगा के रखना कि सर देने वाले, ऐसी बहुत फालतू का टास्क है। ओके ये सब मत करो, पढ़ाई करो। चलो आ जाओ यहाँ पे वापस आ जाओ। ओके हाँ काउंट कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है, काउंट करके बता देना कमेंट में। ओके चलो लेट अस स्टार्ट, वापस आ जाते हैं कंजर्वेशन ऑफ चार्जेस पे। तो what is conservation of charges, what is conservation of charges? By charge can neither be created nor be destroyed, the total charge of the system is always remain constant, conserved. Okay मतलब अगर सिस्टम से कोई भी चार्ज बाहर नहीं जाएगा, कोई भी चार्ज अंदर नहीं आएगा, तो सिस्टम के अंदर जितना भी चार्ज है वो सारा का सारा कांस्टेंट रहेगा, याद रखना। क्लियर, समझ में आया भाई? दोनों प्रॉपर्टी समझ में आ गई। चलो अगली प्रॉपर्टी की तरफ बढ़ेंगे, that is quantization of charges. देखो क्वांटाइजेशन ऑफ चार्जेस का मतलब क्या होता है, क्वांटाइजेशन ऑफ, क्वांटाइजेशन का मतलब क्या होता है, क्वांटाइजेशन का मतलब होता है फिक्स्ड, इसका मतलब है फिक्स्ड, फिक्स्ड।
ओके, फिक्स्ड का मतलब क्या होता है? देखो अब मान लो कि अगर मैं कहीं पे जा रहा हूं शॉपिंग करने, ओके, कहीं पे मैं जा रहा हूं शॉपिंग करने और मैंने ये बॉटल खरीद के लाया, तो ये कितना बॉटल मैं खरीद सकता हूं? भाई मैं एक बॉटल खरीद सकता हूं, मैं दो बॉटल खरीद सकता हूं, मैं तीन बॉटल खरीद सकता हूं। ओके, बट कभी तुमने देखा है कि मैं ढाई बॉटल खरीद लूं? कभी देखा है कि मैं साढ़े तीन बॉटल खरीद लूं? कभी देखा है साढ़े चार बॉटल खरीद लूं? नहीं ना भाई, हमेशा हम लोग क्या कर सकते हैं, एक बॉटल, दो बॉटल, तीन बॉटल खरीद सकते हैं। तो इसको बोलते हैं क्वांटाइजेशन। इसको क्या बोलते हैं? क्वांटाइजेशन। ओके, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि मान लो अगर कोई बॉडी है, अगर मान लो कोई बॉडी है, उसके ऊपर जो चार्ज है वो चार्ज हमेशा, जो टोटल चार्ज होगा बॉडी पे वो हमेशा क्या होगा? N multiple of E. And what is E? What is E? It is nothing but E is a charge of electron which is equals to 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb. Okay, मतलब किसी बॉडी पे सबसे छोटा चार्ज अगर कहीं पे है तो वो इलेक्ट्रॉन का है, इससे कोई, इससे और छोटा चार्ज नहीं है। याद रखना, इंडिपेंडेंटली तो नहीं है। ओके, हाँ, साथ में जुड़ के हो सकते हैं, जैसे क्वार्क देखने जाओगे तो क्वार्क बहुत छोटे छोटे चार्ज में बटे होते हैं, बट अकेला अगर देखने जाओगे तो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये ये चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन सबसे छोटा चार्ज है। मतलब मान लो कि मैं किसी बॉडी से एक इलेक्ट्रॉन निकाल सकता हूं या फिर एक इलेक्ट्रॉन दे सकता हूं, मतलब जो अमाउंट है वो फिक्स्ड मिलेगा। ये सुनो भाई, एक निकालूंगा, दो निकालूंगा, तीन निकालूंगा, चार इलेक्ट्रॉन निकालूंगा, बट 4.5 इलेक्ट्रॉन तो नहीं निकाल सकता ना। मतलब ये जो n है वो इंटीजर है, याद रखना, वो इंटीग्रल है। N क्या है कि इंटीजर है। इंटीजर का स्पेलिंग तुम लोग देख लेना, इंटीजर है मतलब क्या, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे ऐसे करके। That is nothing but quantization of charge. मतलब अगर मान लो कि अगर किसी बॉडी पे चार्ज है तो ऐसा नहीं कि रैंडम चार्ज होगा, ऐसा नहीं है कि रैंडम चार्ज होगा भाई, फिक्स्ड होगा कि हाँ उसके ऊपर चार्ज। जैसे एग्जांपल ले लो, मान लो a body has a body has 3.2 into ten raise to minus 19 coulomb charge, तो ये एक्चुअल में चार्ज उसके ऊपर रहेगा क्या? ये ये एक्चुअल में चार्ज उसके ऊपर रहेगा क्या? हम लोग निकाल के देखते हैं जरा, देखो तो Q हमको गिवन है, that is Q is equals to N E, तो Q given है मेरे को 3.2 into ten raise to minus 19 is equals to N। E कितना हो जाएगा? E हो जाएगा मेरा 1.6 into ten raise to minus 19, ten raise to minus ten raise to minus 19 cancel, 16 one जा 16 टू जा, यस नो, मतलब n इक्वल्स टू 2 आ गया। मतलब यस ये चार्ज रहेगा, ये चार्ज किसी भी बॉडी पे पॉसिबल हो सकता है। बट यही आंसर आता 2.5, तो पॉसिबल नहीं हो सकता था भाई। दो ढाई इलेक्ट्रॉन या फिर, अ, साढ़े तीन इलेक्ट्रॉन किसी बॉडी से ना ही निकाला जा सकता है ना ही दिया जा सकता है। बात समझ आ रही है कि नहीं समझ आ रहा है एवरीवन? पक्का? So that is called the quantization of charges, that is called the quantization of charges. मतलब the total charge on the body, the total charge on the body is always a, is always a integral multiple of charge of electron. Okay, वो एक इंटीग्रल मल्टीपल होगा इलेक्ट्रॉन के चार्ज का। 1 2 3 4 5 6 ऐसा हो सकता है। 1.5 नहीं होगा, 1.4 नहीं होगा, 1.3 नहीं होगा। बात सुनना आ रहा है एवरीवन? पक्का? क्लियर? समझ में आया कहानी, what is quantization of charges? Okay, तो तुम लोग के लिए होमवर्क है, तुम लोग के लिए होमवर्क है, तुम लोग बताओगे कि कैन बॉडी हैव, होमवर्क क्या है देखो जरा। Okay, can a body हैव 4.6 into 10 raise to minus 38 coulomb of charges. जरा बताना कि भाई इतना चार्ज हो सकता है क्या उस बॉडी पे? ओके, इतना चार्ज हो सकता है क्या, जरा बताना ये चीज। ओके, ध्यान से। ओके, 38 बहुत बड़ा हो गया, चलो तुम लोग के लिए छोटा कर देते हैं, चलो 19 कर देते हैं सिंप्लीफिकेशन के लिए, 19 एकदम छोटा चार्ज। ओके, तो इतना चार्ज हो सकता है क्या बॉडी पे, तुम लोगों को कमेंट करके बताना है, होमवर्क है तुम्हारे लिए। यूज करो same Q is equals to N E, मैं सारा नहीं बताऊंगा, बस ये यूज करो, Q पुट करो, E पुट करो, बाद में निकाल लो। ओके, क्लियर? नेक्स्ट, नेक्स्ट बहुत बेसिक सा प्रॉपर्टी है, तुम लोग ने बचपन से पढ़ते आ रहे हो। क्या पढ़ते आ रहे हो देखो जरा, like charge repel each other, unlike charge attract each other. ये सुनो भाई, अगर लाइक चार्ज हुए, मान लो पॉजिटिव पॉजिटिव है तो क्या करेगा, रिपल करेगा, हाँ या ना? अगर पॉजिटिव पॉजिटिव है तो क्या करेगा, रिपल करेगा। अगर नेगेटिव नेगेटिव है तो भी क्या करेगा, रिपल करेगा, हाँ या ना? अगर नेगेटिव नेगेटिव है तो भी क्या करने वाला है, रिपल करने वाला है। बट अगर यही पॉजिटिव नेगेटिव रहा तो फटाक से अट्रैक्ट कर देगा, फटाक से क्या करेगा, अट्रैक्ट कर देगा, याद रखना। ओके, नेचर रूल है ये। तो लाइक चार्ज ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हो, ओके, बचपन से, अगर मैं बताऊं नहीं तो भी तुमको पता है ये चीज कि भाई लाइक चार्ज क्या करते हैं, रिपल करते हैं, अनलाइक चार्ज क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। क्लियर? बात समझ में आई? These are the basic properties, these are the basic properties of charges. Okay भाई, अब एक बॉडी को चार्ज कैसे किया जा सकता है? अगर किसी बॉडी को मेरे को चार्ज करना है तो चार्ज कैसे कर सकते हैं बॉडी को? तो बॉडी को चार्ज करने का तीन तरीका बनता है। ओके, अगर ध्यान से समझने को, बॉडी को चार्ज करने का तीन तरीका बनता है। दैट इज, पहला तो कंडक्शन है, ओके, नेक्स्ट इंडक्शन है और फ्रिक्शन है। तो फ्रिक्शन हम लोग बीच में बात करेंगे, कंडक्शन इंडक्शन को थोड़ा साइड में रख देता हूं, कंडक्शन को एंड पे, और तीनों को हम लोग रिलेट करेंगे, और बीच में आ गया मेरा फ्रिक्शन।
तो सबसे पहला कंडक्शन है। कंडक्शन की कहानी कैसी है? कंडक्शन की कहानी बहुत सिंपल है। मान लो कि मेरे पास दो बॉडी है, मान लो दो बॉडी है भाई, दो बॉडी को अगर मैं यहां पे मान लो कि मेरे पास ये एक बॉडी ए है और एक बॉडी मेरे पास बी है, ओके। यहां पे मान लो कि मेरे पास नेगेटिव चार्ज है, ओके, और ये न्यूट्रल बॉडी है। क्या है ये? न्यूट्रल बॉडी है। अब ये न्यूट्रल बॉडी है तो क्या होगा, देखो जरा, न्यूट्रल बॉडी है तो क्या होगा, जैसे ही मैं इस बॉडी को पास में लेके जाऊंगा, जैसे ही इस बॉडी को मैं पास में लेके जाऊंगा, यहां पे जैसे ही इस बॉडी को पास में लेके जाऊंगा तो यहां से क्या होगा, जैसे ही टच करूंगा, जैसे ही कॉन्टैक्ट में आएंगे, ए है और बी है, तो फटाक से यहां पे जो इलेक्ट्रॉन है वो मूव हो जाएंगे बी में, यस और नो, मूव हो जाएंगे बी में। मतलब क्या हो गया भाई, ट्रांसफर हुआ इलेक्ट्रॉन का by conduction, by contact, okay. ये एक प्रोसेस है, ओके। नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो फ्रिक्शन प्रोसेस है। ये ज्यादा करके मेटल के साथ होता है, याद रखना। मेटल बोले तो कंडक्टिंग सरफेस के साथ होता है, कंडक्टिंग। जो कंडक्शन तुमको देखने मिलेगा वो कंडक्टिंग सरफेस के साथ देखने मिलेगा, मेटल लाइक आयरन के साथ देखने मिलेगा, कॉपर के साथ देखने मिलेगा, ओके, एल्यूमिनियम के साथ देखने मिलेगा। अगर हम लोग बात करें फ्रिक्शन का, भाई फ्रिक्शन रबिंग, रबिंग वाले प्रोसेस से हम लोग ने बचपन में किया ना बलून वाला, यस और नो, ओके। बलून हम लोग ऐसा सर पे ऐसा रब करते थे, बलून से अच्छा तो हम लोग स्केल रब करते थे, यस और नो, ऐसा ऐसा ऐसा, ऐसा पेन रब करते थे, बाद में पेपर पे ऐसा करते थे तो चिपकता था, यस और नो। अभी नहीं ट्राई करेंगे, ओके, तुम लोग के लिए अलग से शॉर्ट्स पे इसका वीडियो बना दूंगा मैं, ओके, कि किस किस प्रोसेस से होता है। तो यहाँ पे फ्रिक्शन में क्या होता है भाई, ड्यूरिंग फ्रिक्शन क्या होते हैं, जो चार्जेस हैं वो ट्रांसफर होते हैं, यस और नो। चार्जेस क्या होते हैं, ट्रांसफर होते हैं। कि अगर मान लो कि मेरे पास अगर कोई बलून है, ओके, मेरे पास रबर है बेसिकली, तो क्या करता हूं उस रबर पे ऐसा घसता हूं तो क्या होता है कि भाई मेरे बाल से जो चार्जेस है पॉजिटिव चार्ज वो उस पर चले जाते हैं, यस और नो, कहां पे, बलून में। और जैसे मैं उसको पेपर के पास लाता हूं तो क्या होता है, मान लो कि ये पॉजिटिव चार्ज है और ये पेपर है, तो पेपर के पॉजिटिव चार्ज एक तरफ हो जाते हैं और नेगेटिव चार्ज एक तरफ हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव अट्रैक्ट कर ये करेगा, सॉरी गलती हो गया, उल्टा उल्टा हो गया भाई, ये देखो, ओके सॉरी, पॉजिटिव है तो नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा और पॉजिटिव को रिपल करेगा, तो ये जो नेगेटिव है ये इसके पास जाना चालू करेगा, यस नो, तो इसलिए वो पेपर चिपकना चालू करता है। Okay, this is nothing but by friction, this is nothing but by friction. Basically ये फर के साथ भी होता है, स्किल सिल्क के साथ भी होता है। हम लोग देखो जो ब्लैंकेट ओढ़ते हैं ना कभी कभी, अगर वो मखमल का ब्लैक ब्लैंकेट बना होता है, ओके, तो वहां पे देखो अपने आप हमारा जो बाल है वो उसके तरफ अट्रैक्ट होने लगता है, फ्रिक्शन होता है बहुत ज्यादा, यस और नो। तो दैट इज नथिंग बट वो भी एक चार्ज का प्रोसेस है, फ्रिक्शन की वजह से चार्ज ट्रेवल होते हैं, ओके। अब बात करेंगे इंडक्शन। इंडक्शन में कांटेक्ट नहीं होता, देखो यहां पे हम लोग कांटेक्ट नहीं करते, विदाउट कांटेक्ट किसी बॉडी को चार्ज करते हैं, ओके। ये तो कहानी हम लोग ने पढ़ा है, देखो ये दोनों कहानी हम लोग ने पढ़ा है, इसलिए हम लोग इसके ऊपर ज्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे। बट यहां पे देखो इंडक्शन की बात हम लोग करेंगे आज। इंडक्शन कैसे होता है, मान लो मेरे पास दो बॉडी है, मान लो कि भाई ये एक बॉडी है और मान लो ये एक बॉडी है। ओके, अब क्या करते हैं, अब क्या करते हैं भाई, दोनों बॉडी को चिपका के रखते हैं। क्या करते हैं, दोनों बॉडी को चिपका के रखते हैं। अब जैसे ही दोनों बॉडी को चिपका के रखेंगे, एकदम चिपका के रखना है, एकदम सटा के, एकदम सटा के रखा है बॉडी को, देख लो थोड़ा भी गैप नहीं, हवा नहीं जाना चाहिए बीच में से इतना। ओके, अब भाई दोनों न्यूट्रल बॉडी हैं तो दोनों के ऊपर पॉजिटिव भी होगा नेगेटिव भी होगा। अब क्या किया हम लोग ने, एक रॉड लिया और वो रॉड को पॉजिटिव चार्ज कर दिया। क्या कर दिया, पॉजिटिव चार्ज। ये रॉड तो लग नहीं रहा है, रॉड बना देते हैं सबसे पहले, थोड़ा लंबा लंबा लगना चाहिए ना रे, लंबा। ये देखो अब ये रॉड है, ओके, अभी भी ये रॉड नहीं है यार, थोड़ा सा ये कर देते हैं। अब परफेक्ट रॉड बना। अब ये पॉजिटिव चार्ज, इसके अंदर पूरा क्या है, पॉजिटिव चार्ज। अब पूरा का पूरा पॉजिटिव चार्ज है तो क्या होगा देखो जरा। अब पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब यह है कि इस पे जो पॉजिटिव चार्ज है वो तो रिपल करेंगे, तो सारे के सारे पॉजिटिव चार्ज कहां पे भाग जाएंगे, ये वाले साइड पे भाग जाएंगे, और सारे के सारे जो नेगेटिव चार्ज है वो कहां पे आ जाएंगे, ये साइड आ जाएंगे, हाँ है ना, सारे के सारे पॉजिटिव दूर भाग जाएंगे और जो नेगेटिव है वो अट्रैक्ट करेंगे। अभी देखो मैंने यहां पे इसको टच नहीं किया है, इसको मैंने टच नहीं किया, देखो विदाउट टचिंग, विदाउट कॉन्टैक्ट की बात हो रही है, इंडक्शन मतलब उसके अंदर ऑलरेडी चार्ज है, बस उसको मैं बोलते हैं ना खूबी दे रहा हूं, मतलब निहार रहा हूं उसको, निहार नहीं, निहार तो गलत हो जाएगा, सॉरी, ओके, निखार रहा हूं उसको, निखार भी नहीं, ओके, निखार भी गलत हो जाएगा, क्या बोलेंगे उसको, उभार रहा हूं, हाँ मतलब उसकी प्रॉपर्टी को जगा रहा हूं, बस ऐसा, ओके, ऐसा समझ लो। उसके अंदर ऑलरेडी चार्जेस हैं बट उस चार्जेस को जगा रहा हूं, that is called induction, that is called induction. Clear, बात समझ में आ गई सबको, एवरीवन पक्का? चलो तो यहां पे क्या होगा देखो, रॉड जो पॉजिटिव है वो क्या करेगा, नेगेटिव को अट्रैक्ट करेगा और पॉजिटिव को क्या करेगा, रिपल करेगा। भाई पॉजिटिव को रिपल करेगा। अब रॉड को ऐसी रखो, रॉड को ऐसी रखो और धीरे धीरे क्या कर दो, इसको अलग कर दो। अब जैसे ही इसको अलग करोगे, जैसे ही इसको अलग करोगे तो क्या होगा भाई, इसके अंदर, इसके अंदर जो नेगेटिव चार्ज था वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और इसके अंदर पॉजिटिव चार्ज क्या हो जाएगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो यहां पे मेरे को एक बॉडी नेगेटिवली चार्ज मिल गई और एक बॉडी पॉजिटिवली चार्ज मिल गई, हाँ या ना? बात समझ में आएगी नहीं समझ में आया एवरीवन? पक्का क्लियर? समझ में आया कैसे हम लोग कंडक्शन के थ्रू चार्ज करते हैं, फ्रिक्शन के थ्रू चार्ज प्रोड्यूस करते हैं और कैसा प्रोड्यूस मतलब चार्ज करते हैं, बॉडी ट्रांसफर करते हैं from one body to another body. और इंडक्शन में भी याद रखना, चार्ज कभी प्रोड्यूस और डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, मात्र सिर्फ ट्रांसफर किया जा सकता है, वही हम लोग कर रहे हैं। ओके, कंडक्शन में वही होता है भाई, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में हीट ट्रांसफर, चार्ज ट्रांसफर होता है विदाउट विद कॉन्टैक्ट। इंडक्शन में विदाउट कॉन्टैक्ट, Clear? These are the basics of electrostatic, याद रखना। आज जो हम लोग ने, हम लोग जो, हम लोग का जो लेक्चर है वो इंट्रोडक्शन लेक्चर है, यहाँ पे हम लोग ने सारी बेसिक की बातें की हैं। ओके, नेक्स्ट लेक्चर से we will start with a important law which is nothing but a Coulomb's law, which is nothing but a Coulomb's law. हम लोग कूलम्स लॉ स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर से। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है, याद रखना। अगर कूलम्स लॉ आ गया तो पूरा का पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक समझ में आ जाएगा सिंपली। क्लियर? समझ में आया एवरीवन? पक्का? ओके, चलो। सो अगर तुम लोगों ने यहां तक वीडियो देख लिया है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है। देखो सुबह का टाइम वीडियो बन रहा है इसलिए बहुत ज्यादा एनर्जी है। ओके, यही रात के टाइम होता है थोड़ा एनर्जी लो होती है। ओके, तो तुम लोग भी एनर्जी दिखाना है, फटाफट लाइक ठोको फटाफट, और क्या करना है, शेयर करना है। ओके, क्लियर? अगर कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन है, अगर तुम लोग को और भी कुछ डाउट है ओके जिसके ऊपर डिस्कशन करना चाहते हो तो Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो, that is I Sanjeev underscore Pandey. यहां पे जाके तुम लोग डाउट डीएम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम लोग डिस्कशन करते हैं जब मुझे टाइम मिलता है तब। ओके, चलो, सो आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, that's it for today, thank you so much.